नमस्कार and welcome you all to Study IQ। मैं हूं prashant dhawan. नाउ बहुत लंबे समय से ना इलेक्टोरल बॉन्ड काफी न्यूज में थे कि एक पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए कितना पैसा भेजा जा रहा है। इस बात को लेकर काफी क्यूरोसिटी थी। कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पे यह भी अज्यूम कर लिया था कि अडानी और अंबानी पता नहीं कितने बिलियन डॉलर दे रहे हैं एक पॉलिटिकल पार्टी को through electoral bonds. But surprisingly जब डेटा सामने आया है ना तो नंबर्स देखकर काफी लोग शॉक्ड हैं। Even though BJP all together top political party है जिसको सबसे ज्यादा पैसा मिला है through electoral bonds, second number पे कांग्रेस नहीं है, सेकंड नंबर पे है तृणमूल कांग्रेस और थर्ड नंबर पे आ चुकी है कांग्रेस। सबसे पहले तो ना मैं पार्टीज का डेटा आपको दिखाता हूं, फिर उसके बाद बात करेंगे कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स बेसिकली हैं क्या और इनसे रिलेटेड इश्यूज क्या सामने आए थे रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट को लेकर। Everything will become crystal clear. सबसे पहले किस पार्टी को कितना पैसा मिला है ये देखते हैं। ओके, तो ये है लिस्ट आपके सामने। नंबर वन पे बीजेपी है। बीजेपी को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए जो डोनेशन में पैसा मिला है ये बाकी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज का आप अगर कंबाइन कर दो ना तो उससे भी ज्यादा है। तृणमूल कांग्रेस को 1600 करोड़ के आसपास, कांग्रेस को 1400 करोड़ के आसपास। ये काफी सरप्राइजिंग बात है क्योंकि कांग्रेस ओवरऑल एक नेशनल लेवल की पार्टी मानी जाती है, तब भी इलेक्टोरल बॉन्ड्स में इनको तृणमूल कांग्रेस से कम डोनेशन मिलना इट इज क्वाइट सरप्राइजिंग। फिर नीचे आपको वेरियस और पॉलिटिकल पार्टीज मिलेंगी जिनके बारे में आप काफी बार सुनते हैं न्यूज में, वाईएसआर कांग्रेस, तेलुगु देशम पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल, आरजेडी, लालू प्रसाद यादव की जो पार्टी है उसे 73 करोड़, आम आदमी पार्टी को 65 करोड़, डीएमके को ऑलमोस्ट 640 करोड़। ऑल्दो अब ये जो सारा अमाउंट है ना इसको अगर हम ऐड कर दें तो ये अमाउंट बैठता है 12,155 करोड़ रुपए। नाउ यहाँ पे ना कई लोग एक क्वेश्चन ये रेस कर रहे हैं कि ये जो डेटा एसबीआई ने रिलीज किया है ये अप्रैल 2019 से लेकर जनवरी 2024 तक का है, जबकि इलेक्टोरल बॉन्ड इंट्रोड्यूस कब किए गए थे? सबसे पहली जो ट्रांच है इलेक्टोरल बॉन्ड्स की ये 2018 में आ गई थी। तो 2018 से लेकर 2019 का जो डेटा है वो कहां पर है, ये भी मैं आपको क्रिस्टल क्लियर कर देता हूं। और ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब जानकारी सामने आई है तो लोग कह रहे हैं कि पूरी जानकारी रखो। यहाँ पे आप देख पाएंगे राजदीप सरदेसाई की ट्वीट है, ये कह रहे हैं कि डेटा फ्रॉम मार्च 2018 टू मार्च 2019 yet to be put up. ये बात टेक्निकली ठीक है क्योंकि देखिए सुप्रीम कोर्ट के पास एसबीआई ने 2019 अप्रैल 2019 से पहले का जो डेटा है वो प्रोवाइड कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट बहुत ही जल्द ये डेटा इलेक्शन कमीशन के साथ शेयर करेगा और मोस्ट प्रोबेबली ये डेटा भी पब्लिक कर दिया जाएगा इवेंचुअली। तो ये जो डेटा है उससे पहले का वो भी आना बाकी है। और अभी के लिए जो भी ये नंबर सामने आ रहे हैं 6000 करोड़, 1400 करोड़, इसमें आपको और जंप भी देखने को मिलेगा। ना ये तो हमने बात कर ली है कि किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा मिला और ये जो डोनर्स की लिस्ट है ये भी आप देख सकते हैं, कोई रिमार्केबल नाम आपको नहीं दिखेगा यहाँ पर, कुछ स्पेशल डेटा यहाँ पे नहीं है।
बट क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि ये अचानक से ये सारी चीज़ें News में क्यों आ गई थी? एसबीआई, सुप्रीम कोर्ट वगैरह अचानक से ये बात दुनिया के सामने क्यों आई है इंडिया में कि electoral bonds के जरिए किस पार्टी को कितने पैसे मिल रहे थे। Now electoral bonds होते क्या हैं इन वेरी सिंपल लैंग्वेज ये समझते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था। देखिए, इलेक्टोरल बॉन्ड आए थे 2017-18 के फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंस बिल 2017 पास किया गया था। उसके अंडर क्या हुआ कि एक सिस्टम बनाया गया कि अगर मान लो कोई इंडिविजुअल है, कोई कंपनी है, ये एक पॉलिटिकल पार्टी को पैसा डोनेट करना चाहती है वाइट टैक्सेबल इनकम के बाद, मतलब देखो यहाँ पे कोशिश ये थी कि कैश का भी कम इस्तेमाल हो, सीधा एक इंडिविजुअल ये जाएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास, इलेक्टोरल बॉन्ड का एक सिंपल फॉर्म है वो भरेगा और जितना भी पैसा उसको डोनेट करना है एक पॉलिटिकल पार्टी को वो व्यक्ति डोनेट कर पाएगा। Now problem इस सिस्टम को लेकर बहुत लंबे समय से ये थी कि जो भी डोनेशंस आ रही हैं, जिस पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशंस दी जा रही हैं, ये सारा डेटा था एसबीआई के पास और ये डेटा जनता के सामने नहीं आ रहा था। उसके बाद क्या होता है कि दो पार्टीज, एक तो एडीआर एंड कॉमन कॉज, ये दोनों एनजीओज हैं, उसके अलावा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, ये सब मिलकर सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और ये कहते हैं कि देखो electoral bonds में क्या हो रहा है, कौन किसको पैसा दे रहा है, किस पॉलिटिकल पार्टी को पैसा जा रहा है, हमको इसके बारे में ट्रांसपेरेंसी है नहीं, आप प्लीज ये जो सारी डिटेल्स हैं ये रिवील करिए। और जो मनी बिल 2017 में पास हुआ था ना, उसमें ये बात भी लिखी है कि सारे डोनर्स जो डोनेट करते हैं बीस हजार से ऊपर इन कैश, उनके नाम रिवील होने भी चाहिए। तो उसके बाद देखिए सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली जो रूलिंग करी है पिछले महीने, सुप्रीम कोर्ट ने सबसे बड़ी बात तो ये कह दी, electoral bonds का सिस्टम खत्म। ये एक अपने आप में मेजर डिसीजन था। हालांकि देखो इसकी एक पॉजिटिव साइड भी है, एक थोड़ा सा इसका इशू ये भी आएगा कि सिंस अब electoral bonds खत्म हो गए हैं ना, तो बहुत सारी फंडिंग जो पॉलिटिकल पार्टीज की है वो कैश में होनी शुरू हो जाएगी। इंडिया में जो चुनाव होते हैं, देखो काफ़ी बार रिपोर्ट्स पब्लिश होती हैं कि भारत में जो इलेक्शंस होते हैं ना, ये दुनिया के या तो सबसे महंगे या तो one of the most expensive elections होते हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च कर दिए जाते हैं। और अब होगा क्या, मोस्ट प्रॉब्ली सीधा बीस हजार की डायरेक्ट फंडिंग के बजाय ना उन्नीस उन्नीस हजार की बहुत सारी फंडिंग होगी, कैश के जरिए काफी हद तक फंड किया जाएगा पॉलिटिकल पार्टीज को, क्योंकि जो डिमांड है पैसे की वो तो कम होने नहीं वाली। खैर अभी के लिए जो electoral bonds हैं खत्म। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो रिडीम electoral bonds नहीं कर रखे वो पैसा वापस करो डोनर्स को। ये पूरा सिस्टम सुप्रीम कोर्ट ने बंद कर दिया और साथ में ये भी कहा कि अब तक जिस पॉलिटिकल पार्टी को भी जितना पैसा मिला है, जिसने भी ये पैसा दिया है, एसबीआई ये सारी जानकारी देश के सामने रिवील करेगी।
एसबीआई ने जब ये ऑर्डर सुना उन्होंने कहा कि सर टाइम लगेगा, लंच ब्रेक भी है बीच में, हमें तीन महीने चाहिए इसमें। तो सुप्रीम कोर्ट ने सीधा सीधा कह दिया पंद्रह मार्च तक का टाइम है। और उसके बाद एसबीआई ने ओवर टाइम काम करके जल्दी से जो ये डिटेल्स हैं ये देश के सामने रखी हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था। आज है पंद्रह मार्च, आज ये डिटेल सामने आ चुके हैं और अब हमको पता लग गया कि किस पॉलिटिकल पार्टी को Electoral Bonds के जरिए सबसे ज्यादा पैसा मिला था। ना जो ये इलेक्टोरल बॉन्ड का इशू है ना, इसको लेकर अभी भी लोग बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अपने पर्सपेक्टिव से शेयर कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि अगर हम एमपी की स्ट्रेंथ के हिसाब से देखें तो बीजेपी को इतनी डोनेशन मिली है पर एमपी के हिसाब से। कुछ लोग कह रहे हैं कि देखिए अभी ना जो भी डिटेल सामने आई है इससे इंडिया की जो रियल प्रॉब्लम है ये सॉल्व नहीं होती। वो ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज को हमारे यहाँ फंड कैसे किया जाता है, इसको लेकर प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी चाहिए। और ये प्रॉब्लम देखिए हर डेमोक्रेसी में आपको दिखेगी, इवन यूएस में भी ना, इवन यूएस में भी आप देखोगे तो पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग कौन दे रहा है ये एक मेजर इशू रहता है। क्योंकि इन दी एंड देखो आपको इलेक्शन जीतना है, आपको कहीं ना कहीं पैसा चाहिए होगा, आपको रैलीज करनी है, आपको प्रमोशन करना है, आपको टेलीविजन पे दिखना है, आपको और जगह दिखना है, इसमें आपको पैसा खर्चना होगा। और जैसे मैंने आपको बताया कई रिपोर्ट्स क्लेम करती हैं कि भारत के इलेक्शन में तो चौदह बिलियन से ज़्यादा अमाउंट खर्चा जाएगा इस इलेक्शन साइकिल में। चौदह बिलियन डॉलर्स की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। It is an insane amount of money. Now again ये एक रिपोर्ट है, कई रिपोर्ट्स कुछ और एस्टिमेट भी बताती हैं, बट कम शब्दों में ये समझ लो कि हमारा देश बहुत बड़ा है, बहुत पावरफुल है और यहाँ पे ऑब्वियसली पावर में आना इट इज़ वेरी वैल्यूएबल। तो हमें एज सिटीजन्स इस बात का ध्यान रखना होगा कि पॉलिटिकल पार्टीज को फंड कौन कर रहा है। Electoral Bonds का डेटा सामने आ गया, बहुत अच्छी बात है, मगर अब और तरीके से जो पॉलिटिकल पार्टीज को फंड किया जाएगा उसमें हम उसका हम क्या कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं देखो रूल्स बनाने की आवश्यकता है कि इलेक्शन में पॉलिटिकल पार्टीज मैक्सिमम इतना खर्च सकती हैं और साथ ही साथ वेरियस और ट्रांसपेरेंसी मैकेनिज्म लाने की आवश्यकता है, तभी जो हमारा एक्चुअल ऑब्जेक्टिव है इसे हम रीच कर पाएंगे। अभी के लिए देखो ये Electoral Bonds का इशू है, ये कुछ समय के लिए और News में रहेगा। कुछ डेटा सामने आया है, कुछ डेटा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एसबीआई और डेटा रिवील करे, बताए कि जो total number of electoral bonds हैं ये कितने हैं, वो डेटा भी सामने आ जाएगा। But the larger question will remain कि हम अपनी डेमोक्रेसी को और ट्रांसपेरेंट कैसे बना सकते हैं। तो इससे रिलेटेड इन द फ्यूचर और डेवलपमेंट्स आएंगी, मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो उससे रिलेटेड लाता रहूंगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि हाल ही में भारत के नए इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं? सुखबीर संधू, ज्ञानेश कुमार, राजीव शर्मा या फिर option D both A and B together. Comment section में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है।
और हाँ, आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आप अगर upsc एस्पिरेंट हैं, अभी आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है एक दो साल का, आप आराम से upsc की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो studyiq के बैच 2 में अभी भी आप खुद को एनरोल कर सकते हैं। This is pretty much the best online course for upsc examination that you can buy. Simply comment section में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा इंग्लिश बैच का, हिंदी बैच का। जी हाँ, यहाँ पे दो टाइप के बैच हैं, एक तो इंग्लिश लैंग्वेज में जहाँ पे आपको हिंदी इंग्लिश दोनों का मिक्स मिलेगा। इंग्लिश बैच में आप अगर एनरोल करना चाहते हैं तो इस लिंक पर करिए क्लिक, आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। बाय द वे studyiq की जो ऐप है ये भी आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, आपको आसानी होगी। और उसके बाद आप क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर बाय नाउ पर और ये कोर्स आप परचेज कर पाएंगे। बट जो यहाँ पे प्राइस लिखा है ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। नीचे यहाँ पे आप देख पाओगे प्राइस के नीचे लिखा है 2 ऑफर्स अवेलेबल। नाउ ये जो दो ऑफर है इनको आप अगर अप्लाई करेंगे तो डिस्काउंट आपको उतना मिलेगा नहीं, बट सिंपली यहाँ पे आप अगर कोड डालते हैं पी डी टेन तो प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर जाएंगे। You will get the maximum discount, live classes आपको मिलेगी, वन ऑन वन मेंटरशिप आपको मिलेगी, राइटिंग प्रोग्राम आपको मिलेगा, prelims test series, various advantages आपको मिलते हैं इस कोर्स में। इस कोर्स की वैलिडिटी होगी 30 महीने की and you can buy this after discount for just 23,999 rupees. So buy this course and start preparing for upsc examination. तो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.